45 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया NHAI के ऊपर। बेसिकली NHAI एक संगठन है जो कि infrastructure development and road development में काम करती है और ये संगठन हाल ही में दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के ऊपर काम कर रही है। दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा कि एक्सप्रेसवे डेवलपमेंट में थोड़ी ना थोड़ी इन्वायरमेंट की हानि होती ही है। पूरी खबर क्या है जानते हैं इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिलते रहेंगे। बात करें दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के बारे में तो ये एक्सप्रेसवे पर NHAI तेजी से काम कर रहा है और आने वाले समय में यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक लेंस भी देखने को मिलेगा। यह एक्सप्रेसवे अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। खबर निकल के आ रही है कि NHAI पर एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने यहाँ पर इस एक्सप्रेसवे को बनाते समय इन्वायरमेंट का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा है। दरअसल इस एक्सप्रेसवे के बीच में दो सेक्शंस आते हैं, हाजीपुर और किरंज गाँव। इन गांव के लोगों ने यह एलिगेशंस लगाए हैं कि यह एक्सप्रेसवे बनाते समय यहाँ पर दो सौ तिरसठ, टू सिक्सटी थ्री पेड़ काटे गए हैं हाजीपुर के और करीब 100 पेड़ काटे गए हैं किरंज गांव के। सो टोटल यहाँ पर इस एक्सप्रेसवे को बनाते समय 363 पेड़ों को काटा गया है। यही नहीं बल्कि किरंज गांव में पॉन्ड वाटर प्रोटेक्ट करके रखा हुआ था Haryana under waste water management authority के तहत। बताया जा रहा है कि NHAI ने इस वाटर को भी इलीगली यूज किया है अपने कंस्ट्रक्शन में। जब यहाँ पर इन गांव वालों को पता चला तो वो इस बात को एनजीटी के पास लेके गए। NGT that means national general tribunal के पास वो लेकर गए। जब एनजीटी ने इस बात की जांच पड़ताल की तो उन्हें भी यहाँ पर NHAI की ही गलती दिखाई दी, लेकिन फिर भी एनजीटी ने NHAI को कहा कि वो इस बात की चुपचाप भरपाई करके दे, लेकिन NHAI ने इस बात को पूरी तरह से खारिज कर दिया। Then इसके बाद NHAI ने अपने सफाई में एक गवर्नमेंट टीम को हायर किया और उनको कहा कि वो इस प्रोजेक्ट की डिटेल में रिपोर्ट बना के दें। Then उस रिपोर्ट को एनजीटी को सबमिट किया। Then उस रिपोर्ट में भी NHAI की ही गलती साफ-साफ दिखाई दे रही थी। और इसके बाद 17 डिफेंडेंट की टीम जाती है कोर्ट में और कोर्ट में भी NHAI ही गिल्टी साबित होता है। Then इसके बाद कोर्ट ने कहा कि आप इनको इस प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्ट का 10% से 5% तक जुर्माना भर के दे। Then बात करें इस प्रोजेक्ट को बनाने में कितनी कॉस्ट आई है तो यहाँ पर 908 करोड़ रुपीस इस प्रोजेक्ट को बनाने में कॉस्ट आई है। Then यहाँ पर 10 टू 5% मतलब कि 45 करोड़ रुपए यहाँ पर NHAI को यहाँ पर जुर्माना देना पड़ेगा। इस बात में कोई भी शक नहीं है कि रोड कंस्ट्रक्शन हो, एक्सप्रेसवे कंस्ट्रक्शन हो, यहाँ पर इन्वायरमेंट की थोड़ी ना थोड़ी हानि होती है, बशर्ते आप उसकी भरपाई करके दें। बल्कि हमारे रोड मंत्री नितिन गडकरी जी ने भी कहा है कि अगर आप रोड को बनाते समय 100 पेड़ काटते हैं तो आपकी जिम्मेदारी है कि वहाँ पर आप 200 पेड़ लगाएं। सो देश का इंफ्रास्ट्रक्चर जितना जरूरी है उतने ही जरूरी देश में इन्वायरमेंट का बचा रहना भी है। सो इसके बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।